हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा स्वास्थ्य कार्यकर्ता के पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं, जो कि भर्तियां 510 पदों पर होने जा रही हैं। आप लोग कैसे आवेदन करेंगे, स्टेप बाय स्टेप जानने वाले हैं कैसे आप लोग इसमें आवेदन कर पाएंगे। जैसे कि इसकी शैक्षिक योग्यता की बात करते हैं तो हाई स्कूल रखी गई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है क्षेत्रीय कार्यकर्ता स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग। यहाँ पर पदों की संख्या की बात की जाए अनारक्षित के लिए यहाँ पर 230 पद निर्धारित हैं। इसी तरीके अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पर दिया गया है 133 पदों के लिए बताया गया है। और उसके बाद अनुसूचित जाति के लिए जो है 44 पद यहाँ पर निर्धारित किए गए हैं। अन्य पिछड़ा वर्ग यहाँ पर दिया गया है 45 और पिछड़ा वर्ग के लिए जो है 07। आर्थिक रूप से कमजोर के लिए इक्यावन यहाँ पदों पर भर्तियां होने जा रही है। आप लोग इसमें देख सकते हैं। इसी तरीके से खेल कूद कोटा के लिए भी कुछ पद निर्धारित किए गए हैं। तो ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे भरेंगे, सबसे पहले ऊपर देखेंगे लिखा हुआ रजिस्टर हियर, इस पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो इसका अगला स्टेप खुल करके आता है। यहाँ से आपको भरना है। लिखा हुआ है कि चूज नेशनलिटी, तो नेशनलिटी जो है यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। लिखा हुआ है कि are you an Indian citizen, आप भारतीय नागरिक हैं, यहाँ यस करना है। आप यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम लिखेंगे, मिडिल नेम और लास्ट नेम। अगर आपको कोई मिडिल नेम या लास्ट नेम नहीं है, फर्स्ट नेम ही है, तो आप फर्स्ट नेम को ही भरेंगे। अगर रवि तो आप फर्स्ट नेम ही भरेंगे, लास्ट नेम और मिडिल नेम नहीं भरेंगे। उसी तरीके से आपको भरना है फुल नेम। यहाँ पर जो दिखा रहा है फुल नेम यहाँ जब भरेंगे तो फुल नेम ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ भरनी है, मोबाइल नंबर भरना है, कंफर्म मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भरना है। उस पर ओटीपी एक प्राप्त करना है, उसको कैप्चा भरना है यहाँ पर और सबमिट पर क्लिक करना है। सारी डिटेल्स भरने के बाद में आपको भरना है कैप्चा। जब सारी डिटेल हम भर लें, जैसे देख सकते हैं, पहले आपको यस करना है, फिर अपना नाम भरना है, फिर date of birth, mobile number, mail ID भरनी है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे वेरीफाई यहाँ पर दिखा रहा है कि आपकी मेल जो है वेरीफाई हो चुकी है। जब ओटीपी आपके मेल में आ जाएगा, ओटीपी आप इनबॉक्स में ना चेक करके स्पैम में चेक करेंगे, वहाँ पर लिखकर आता है कि आपकी ओटीपी जो होगी वो स्पैम में आएगी, मेल इनबॉक्स में नहीं आएगी। तो स्पैम से आपको ओटीपी निकालना है और फिर कैप्चा को भरना है यहाँ से और सबमिट पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन आपका कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करते हैं रजिस्ट्रेशन आपका सक्सेसफुली हो जाएगा। देख सकते हैं लिखा हुआ है कि रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली। उसके बाद में आपको यहाँ से ओके करना है। लिखा हुआ है please check email for registration number and password. तो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपके मेल आईडी पर पहुंच जाएगा। अब यहाँ से हम रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड भरने के बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे कि पासवर्ड आपका डेट ऑफ बर्थ ही रहेगा, पासवर्ड आपका डेट ऑफ बर्थ रहेगा और रजिस्ट्रेशन नंबर आपके जो है मोबाइल पर, ईमेल पर आएगा। पासवर्ड जो होगा, डेट ऑफ बर्थ भी वहाँ पर आपको मिल जाएगा मेल में। फिर यहाँ से आपको क्लिक करना है अप्लाई नाउ। अप्लाई नाउ पर क्लिक करते ही इसका अगला स्टेप खुल करके आएगा। यहाँ से देख सकते हैं कि इन स्टेप्स में आपको फॉर्म भरना है। Personal details, contact details, other details और एजुकेशन डिटेल्स यहाँ पर आपको फिल करनी है। सबसे पहले हमें यहाँ पर भरना है, जो मांग रहा है सबसे ऊपर लिखा है कि जेंडर, तो मेल फीमेल अदर जो भी आप पे लागू होता है उसे आप भरेंगे। मैरिटल स्टेटस क्या है, मैरिड अनमैरिड जो भी है उसे आप सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर पिता का नाम भरेंगे, माता का नाम भरेंगे, आधार नंबर भरना है आपको यहाँ पर। आइडेंटिफिकेशन मार्क में आपके शरीर में अगर कोई पहचान है चिन्ह तो उसे आपको भरना है। पहचान चिन्ह भरना है, नंबर एक पे स्टार लगा हुआ है, नंबर दो पे स्टार नहीं है, अर्थात नंबर एक भरना कंपलसरी है, टू वाला भरना जरूरी नहीं है। फिर सेव एंड नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। डिटेल्स को भरने के बाद में हम सेव एंड नेक्स्ट पर जैसे क्लिक करते हैं, इसका अगला स्टेप खुल करके आता है। यहाँ से देखेंगे लिखा हुआ है कि are you are local resident of Jharkhand, आप झारखंड के निवासी तो यस करेंगे, नहीं है तो नो कर देंगे। मान लिया आप कहीं अलग से भर रहे हैं, किसी अन्य प्रदेश से भर रहे हैं तो आपको नो करना है। अगर आप झारखंड के निवासी हैं तो आपको यस करना है। बाकी डिटेल्स यहाँ पर आपको फिल करनी है। इसे लिखा है आप केवल अनारक्षित श्रेणी के लिए पात्र हैं और आरक्षण श्रेणी अनारक्षित के रूप में ही तय की गई है। तो जैसे आप अगर अन्य प्रदेश से होंगे तो आपको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, आप यहाँ पर अनारक्षित श्रेणी में ही जाएंगे। यहाँ से आपको एड्रेस भरना है। हम एक डेमो एड्रेस भर के आपको दिखा दे रहे हैं। बाकी जो भी आपका एड्रेस होगा अस्थायी रूप से आप उसे भरिएगा। आप लोग यहाँ से अपना एड्रेस भरेंगे और एड्रेस भरने के बाद में आपको यहाँ से जो चेक बॉक्स दिया गया है इसे आपको एक्टिव करना है और सेम डिटेल्स नीचे भर जाएगी। फिर आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। ये एड्रेस हमारा डेमो है, जैसा कि हमने बताया, आप अपना सही एड्रेस भरिएगा। हमने आपको समझने के लिए यहाँ पर भर दिया है, बाकी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से अपना एड्रेस सही भरेंगे। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं, आगे की डिटेल्स खुल करके आ जाएगी। जैसे लिखा हुआ है कि पेपर सेकेंड भाषा का चयन करें। जो सेकेंड पेपर होगा आप किस भाषा में देना चाहेंगे, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, तमाम सारी भाषाएं यहाँ पर दी गई हैं। अपनी ज़रूरत के हिसाब से भाषा आप सेलेक्ट करेंगे। फिर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करते इसका अगला स्टेप खुल करके आएगा, जहां से मांग रहा है बोर्ड। हाई स्कूल डिटेल्स आपको भरनी है, किस बोर्ड से आपने हाई स्कूल पास किया है, किस कॉलेज से पास किया उसका एड्रेस भरना है, किस वर्ष आपने पास किया इसे भी आपको यहाँ पर भरना होगा। और उसके बाद दिया गया है कि रिजल्ट टाइप क्या है, तो आप सीजीपीए उनके लिए होता है जो सीबीएसई बोर्ड से छात्र छात्राएं होती हैं, परसेंटेज जो यूपी बोर्ड या अन्य बोर्ड होते हैं। यहाँ पर क्लिक करते हैं। रोल नंबर आपको यहाँ पर अपना भरना है, तो भी आपका रोल नंबर है हाई स्कूल में, उसे आप यहाँ से फिल करेंगे। फिर सर्टिफिकेट नंबर आपकी मार्कशीट पर मिल जाएगा, सर्टिफिकेट पर आपको देखने को मिलेगा। सर्टिफिकेट नंबर आपको आपकी सर्टिफिकेट पर देखने को मिलेगा। अगर सर्टिफिकेट और मार्कशीट एक ही में है तब भी वहाँ सर्टिफिकेट नंबर लिखा रहेगा, तो जो भी होगा उसे आप फिल करेंगे। फिर किस विषय से आपने हाई स्कूल पास किया उसे भरना है, प्राप्तांक क्या आपका रहा उसे भरना है, पूर्णांक भरना है आपको, और प्रतिशत यहाँ पर आप देखेंगे, इसे भरेंगे तो अपने आप इसमें कैलकुलेट कर देगा।
फिर यहाँ से हमें सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। डिटेल्स भरने के बाद में आप देखेंगे कि आपके द्वारा भरी गई डिटेल्स यहाँ पर शो कर रही हैं। जो भी आपने यहाँ पर भरा है वो सारी जानकारियाँ आपको यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। देखेंगे यहाँ पर अगर कोई गलती हो तो आप उसे सुधार भी सकते हैं। यहाँ से सुधारने का मौका मिलेगा। बैक एंड एडिट पर आपको क्लिक करना है, पीछे पहुंच जाएंगे जहां से आप इसे सुधार पाएंगे। प्राइमरी डिटेल्स यहाँ पर लिखी हैं। यहाँ पर लिखा है अपने एप्लीकेशन को पूर्वावलोकन करें, पूर्वावलोकन करें ताकि सुनिश्चित हो सके कि सब कुछ ठीक है। फिर सबमिट करें। वैकल्पिक रूप से फॉर्म में संपादन करें और पुनः सबमिट पर क्लिक करेंगे। field worker के लिए यहाँ पर दिया गया है, इस पर आप क्लिक करते हैं, कंफर्म एंड सबमिट। लिखा है कि are you sure है, यस, ओके कर देंगे। यहाँ से आप देखेंगे इस तरीके से फॉर्म आपका सबमिट हो जाएगा। फिर यहाँ से आपको फीस पेमेंट करना है। जैसे लिखा हुआ है कि field worker हंड्रेड रुपीज़ की फीस इसे पेमेंट करेंगे। फीस पेमेंट करने के बाद में आपको यहाँ से अपलोड करना है इमेज, अपनी फोटो यहाँ से आपको अपलोड करनी होगी। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो पेमेंट के लिए इसका अगला इंटरफेस खुल करके आएगा, जहां से आपको फीस पेमेंट करना है, ओके कर देना है। और ओके करने के बाद में फीस के माध्यम मांगेंगे जिसके माध्यम से आपको फीस पेमेंट करनी है, यहाँ से आपको देखने को मिलेगा। अभी जैसे हम पे पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर लिखा है भुगतान करने से पहले अपना डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या यूपीआई तैयार रखें, ओके करेंगे। लिखा है कि payment system is currently down for maintenance. यहाँ पर देख पा रहे हैं लिखा हुआ है कि अभी इसमें मेंटेनेंस चल रहा है, कुछ कारणवश जो है इसमें पेमेंट नहीं हो पा रहा है। जैसे पोर्टल एक्टिव होगा आगे के लिए फीस पेमेंट आ जाएगा। तो जहां से आप फीस पेमेंट करेंगे उसके बाद आप फोटो सिग्नेचर को अपलोड करके अपना फॉर्म फाइनली सबमिट कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप झारखंड में स्वास्थ्य कार्यकर्ता field worker के लिए जो वैकेंसी निकली है आप ऑनलाइन आवेदन यहां से कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप जो भी आपकी राय हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।